क्या जाओ जदेगो कुछ लोग मिनिस्टर पर हमला कर रहे तुम भी जाओ तुम भी जाओ अरे ये सब मिनिस्टर का नाटक है यार वो मेरे यहां होते हुए ये सब क्यूं करवारा ज़रा सोच एक बार कि हम लोग ये सब को छाप दें और क्या नहीं भाई मुझे तो ये बिल्कुल असली लग रहा है अब यार तु भी धोका खा गया ना ये फिल्म अक्टर से भी बहुत बड़ा वाला अक्टर है तु जानता निये इसको तु दिखते जा इसको जाल बाईटा उड़ा जाल बाईटा आपर मैंने आपर मुझा आपर दो आपर मैंने आपर प्लौ आपर रघ messenger आपर रट एका लो आपर आपर झाल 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 मत्ररीया जुचे तरोधट खाली और सलूट क्या कर रहा है बे एक सेंट्रल मिनिस्टर के लिए सिक्योरिटी बहुत आया होनी चाहिए और यहां मेरे प्लेन से उतरते ही मुझ पर हमला हो गया एरपोर्ट पर पूरे पब्लिक के सामने यह यह अगर यह आकर मुझे नहीं बचाता तो आज मैं मर चुका होता ओ माई गॉड़ सर इस दिन वाला हमला नकली था मैंने सिंपथी के लिए था पर आज वाला असली था अनिस्पेक्टेट इस ओके सर ठीके मेरे जीवन दाता हो मेरे दूसरे बाप समानो प्लीज सर ऐसा मत बोलिए इसका दूसरा मतलब हो जाएगा मुझे परवा नहीं आज से तुम मेरे दूसरे बाप हो अरे सर बोलो जो चाहिए बोलो यह एरपोर्ट चाहिए तुमें मेरी सारी फैक्टरिया चाहिए तुमें क्या चाहिए बोलो मैं तुरन दे दूँगा ना मेरा पिता जी नमस्ते नमस्ते जाई अब चले न अचल अब दो सैंड्विच बच गए ना दर्वाजा बंद कर दीजे बाइबाइब बुझे तुरंथ हमला करने वाए पोर बंच घृ अजिंग अगए झाल नहां तुरादय झाल है बन्यक्ला पिक्तार रिका अइब चजने दो आई खरूआ उहांगागा पुझाच मैंसें आपर या लाइब नाइब, आपर टाम नाइब मैंने का नाइब, भाल हमें कintérieur дорогils व्सराण है जंक मैं पराकों आपया και तंक अभी लाइम, दाप्ष टूशें अजी लै हमें अBERG 좋स्त कैना यंजया झाल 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 यहाँ आए तो आप आम जंता की रक्षा कैसे करेंगे? इस घटना की हमें भी जंता है अगर अगर मिनिस्टर पर हुए हमले की ख़र फ्रेंड पेज पर आई तो ये शरम की बात होगी ये सर हमला करने वाले की ख़र सिक्स पेज पर प्रिंट करना ठीक है? रिडर्स की क्रियो सिटी को मेंटेन करके रखना होगा फोर्ट साइच को रखना वाइड बैग्राउंड रखना और लेटर्स को रखना रखना ओ लेकिन सर ये ओरिजिनल न्यूज नहीं है तुम को नो? कगन दीखषित फ्रों कॉल का था? येस मैंने मिनिस्टर को हमले से बचाया था पर बाद में पता चला कि सब कुछ नकली था ये क्या है? एसदी कार्ड इसे कनेक्टेड था पैसा का मैं ब्रो मैं सब को बता दूँगा कि ऐसा मिनिस्टर नहीं करवाया है मैंने तुम्हें आटक करने कुगा था तुम्ही आ कर रहे हो और मैंने तो इसके कहने पर हां कहा था मिनिस्टर नहीं आटक करने को बोला तो हम क्या करेंगे भाई बता नहीं लेकिन सब बस नाटक था और कुछ नहीं ओ गॉड मनिष्टर ने पैसे देखे यह सब नातक करवाया, बट वाय है और किसलिए सर, मौके का फायदा उठाकर सिंपैथि वाले वोट पाने के लिए उन पर हमला हुआ तभी मुझे डाउट हुआ था गोलिया तो चली मगर किसी को एक भी चोट नहीं आई चेक किया तो गोलिया भी नकली थी माइंड ब्लॉइंग बाकी नियूज पेपर वाले कल गलत ख़बर चापेंगे पर हम उरिजनल नियूज वित प्रूफ चापेंगे ग्रेट, वेलकम टु बैंगलोरू अपने इस शेहर में क्या वेलकम करवाना सर मुझे तो बस आदर दिन की छुटी चाहिए सर थेंक्यू सर एक और बात कल की नियूज में आप मेरा नाम मत लेना उन्हें पता चल जाएगा उससे अरे आप समझो उनकी सच्चाय पेपर में चप गई है तो सर गुस्सा होंगे तो उनकी बात का आप बूरा मत मानना गुस्सा मत होना आप लोग वो कौन है? कौन हो तुम? यह मैं हूँ अबे वो कौन है? सर बारा बज गए रिंग वहाँ कोई मेरी वाट लगा रहा है और तुझे रिंग की पड़ी है बनकर मेरी बाई आग सुबह से फड़क रही थी और मेरे साथ यह हो गया पबलिक के सामने इज़च चली गई इज़च चली गई मेरे प्लान के बारे में किसी को पता नहीं था पर उस जैसे को कैसे पता चल गया है कौन साला वो कौन है वो कौन है कौन है प्यारे दर्शकों हम आज एक ऐसी लोकेशन पर है जहां छे फिल्मों की शूटिंग चल रही है हमने सिनेमा के आज तक के पूरे इतिहास में ऐसा डारेक्टर नहीं देखा है जो एक साथ छे फिल्मों को डारेक्ट कर रहा है कार कब तक आएगे हमारे तूट गई है इतने सारे लोग, इतने सारे अक्टर्स, इतने सारे टेक्नीशन्स यहाँ पर एक बड़िया शूटिंग चल रही है तो आखिर इन सब के पीछे है कौन? आखिर इन सब के पीछे किसका हाथ है? चलिए जानते हैं कि कौन है वो जो छे फिल्मों को डारेक्ट कर रहे हैं आपने कैसे छे सिनेमा को एक ही वक्त में डारेक्ट कर लिया? क्या आप इन अलग फिल्मों के अलग सीन स्चूर्ट करने में दिक्कत नहीं हूई? यह मेरी दिक्कत नहीं है यह वेवर्ष की दिक्कत है जानती ओह ऐसा करने से शारी 6 फिल्म और वह दूसरी वाली में होगा और उसमें छूटा हुआ सीन अगली मूवी में होगा अगर लोगों ने सीधी आखरी मूवी देखी तो नॉट पॉसिबल क्योंकि मैंने सभी मैं कुछ ना कुछ छोड़कर उन्हें मिक्स कर दिया है वो छूटे हुए सीन बाकी 6 सिनमाज में दिखेंगे जो मैं डारेक्ट करूँगा अगले साल अगर कोई डाउट हो तो अगले साल मूवी देख लेना ए जूस ए मैंने जूस कहा था ये तो टॉलेट पीपर लग रहा है ये दस दिनों की शूटिंग का बिल है मुझे अब तक पैसा नहीं मिला है तुमें तुमें मिल जाएगा तुमें मैं कोई आप डारेक्टर लेता हूँ क्या कभी तुमने किसी को छे फिल्म से एक साथ डारेक्ट करते देखा है अलग लग तरह की सीन शूट होते हैं फाइट के रोमाइंस के इमोशन्स के तरह तरह के कभी भी एक दूसरे से मिले भी नहीं है अब ये वाला काम बिल्कुल आगे नहीं बढ़ सकता क्यों? जब फिल्म शुरू होई थी तब बैचारे प्रोडूसर ने किड्नी बेची थी और जब शूटिंग शुरू होई थी तब बैचारे को दूसरी किड्नी भी बेचने पड़ी थी और ऐसे में अब तो वो मर चुका है बैचारा इतनी सारी चीजे हो गई मेरे कार वाँ से बाहर आते और जाते समय अब इससे कैसे पटाऊं? अब क्या करें सर? ये दे दो जब तक तक तुम्हें कोई प्रोडूसर नहीं मिल जाता साले ने बीच रोड में नंगा कर दिया अगर पता होता तो थोड़े सिक्स पैक बना ले था तो प्यारी दर्शको जो डारेक्टर छे मूवीज को डारेक्ट कर रहा था वो आज यहां पर बस चड़ी में खड़ा है सर ये क्या है? तुम्हें अची टर्पी मिलेगी कहो तो ये चड़ी पुतार दूँ हैं डर गई हलो हलो तू कहां यार? तू? बैंगलोर में? हैं मैं सारी शुटिंग रोक कर अब ही आता हूँ ठीक है आजा बढ़ा बढ़ा भाद दिया पोन गाड़ दिया एए बसकर यार कुछ ज्यादा ही खा रहा है तू ये अपुम्प्लिमेंटरी है तुम्हें बताया क्यों यह तुम्हें आगयों और होटल में रह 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 यो कर बाहर आ जाना आज कस्टमर केरों में बोलता हूँ कि टावर अच्छा नहीं है कितनी अच्छी खुश्बु है यार शह मेरा फोन तो बज नेरा तो ये किसे कॉल कर रहा है नहीं लग रहा गुरू मेरा फोन शट पॉकेट में था अभी भी नैटक प्रॉब्लम अभे तेरे यहां पर होते वह तुझे मैं क्यों कॉल करूंगा बोल करेक्ट है एक इंपोर्टन्ट आदमी है उसका फोन दो महने से नौट रिचेबल आ रहा है मैं बैंगलोर उसी आदमी के लिए आया हूँ उसे मिलने के लिए कुछ बात है जो मुझे उससे जाननी है इसलिए आया कौन है वो बंदा पताऊंगा अपनी बाइग उठाओ मैंने रहने के लिए घर किराय से ले लिया है समझ गया पहले वहां चलते हैं तो मैं कंणर में बोलते देख दिल खुश हो गया तुम इतनी सालों से कॉलकाता में थे फिर भी इतनी अच्छी कंणर हाओ ए कॉलकाता ही क्यों मैं कैलाश भी चला जाओं तब भी उनसे अपनी मात्रभाशा में ही बात करूँगा समझ गया न तू मेरी फिल्म के लिए एच्छा डायलोग मिल गया चल ठीक है ओके शले अपसे मैं भी करनाडी बोलूँगा बस बस रुखे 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 तूलेट का बोर्ड भी लगा हुआ है क्या सर आप या पर रहने में ले आये हो क्या अरे नहीं सर स्षाम च्छे बजे के बात तो मैं इस रोड पर टमाटर भी नहीं भी बेच्थ आ और आप लोग तो सीधा यहां पर रहने के लिए चले आए यहां पर राइना मतलब सुसाइड करना है सर इस गर में भूत है यह भूतिया गर है कौन बोला किस ने बोला मेरे घर में भूत है अभी देखता हूं से हाँ निकल लिहां से चल अपना दंदा नहीं कर पा रहा तो मेरे घर को भूतिया बोल रहा है फोटीः लेיבत बोती उखल तोडहाँ समझता काया? तेरी सारीा फिकतापकरूँ मैं तुह समझता का फुटीः स्मझता हुए जुब दegनाँ लुण ईल्हेखना हुए निजै के शुटीमि करनagon दूलगा देकवROजने ओुटीमाँ गणाता हुए कोई भूट मेरे घर रात मैं रात में रात मैं इसकता है क्या रख अट है क्या बता है रख शाहिए बिलकुल सही पता नहीं तुम थम्हेर तारीफ किया बेज़ से पहलें टेख वर मेरे दिल को सुन कर बला अटछा लगा अँ अब अंदरा गर रखुँ ठीख हो थेख आजश हम दोनों बैचलर हैं तो पांच है हजार है ठीक है चलेगा चलेगा अरे सर उसका गर भूतिया है तो अभी तक या नहीं पिर से बोल रहा है भाग जाए आहसे नहीं तो सब्सक्राइब कर दो दूंगा अरे नी दराम हो जाएगी अरे बसकर नहीं तो चुपर मैं मैं अद्व तो अपनी मां के बास यह कह थी ना किया पर भूत है हरे अब मेरे बास किरायदार है जल्दी वापिसा जल्दी वापिसा इसकी अब ज़रूरत नहीं है दूट आ करने अब उनक्या रा भूत है कि अबास जाई運 में चेल्दी एकॅज़ उनक्या ऱ्ड़ा इसा ऊचेली अएऒ भास करे समाल है यहाद डॉट थाटो तू स्कूल के माई बास जल्सेंश पैंगेश अएख यहाद दूशा सब अजह मुल्से कौसे यहाँ ठासर करि पर कोई एंटी नहीं है, यहां तो कुछ लाने की विजरूरत नहीं है, मकान मालिक यह आलिशान कमरा दे रहा है, वो भी सिर्फ 6,000 रुपे में, यहां जरूर कुछ तो लोचा है, क्या वो सबजी वाला सच बोल रहा था, हो सकता है, हाँ हो सकता है, हो सकता है, बेवाकूफो जब तेरी मुवी शुरू होती है तो प्रेडिउसर तेरे को भगवान लगता है हम इंसान है यार हम अपने हालात के हिसाब से भगवान को मानते हैं यहाँ भूत हुआ भी तो मुझे कुछ नहीं करने वाला ये मेरा विश्वास है क्यों, बोत को ऐसे पता कि तुँ पावर स्वार हो? नहीं, मेरे पिता जी ने नक्षत्रों को देखते हुए पूजा की है ओ, सौरी, और नक्षत्रों के हिसाब से ही उन्होंने मेरे हाथ में ये धागा बांधा है ये देखो, अच्छा, इस धागे की पावर क्या है? देखो, मेटा, मैं अच्छे से जानता हूँ कि तुम हमारे शास्त्रों और भगवानों को नहीं मानते अगर तुम अपने पिता की सच में इच्सत करते हो, तो इसे बांध लो क्योंकि तुम्हें एक जर्नलिस्ट हो, तो तुम्हें इन्वेस्टिगेशन के लिए बहुत जगाओ पर जाना पड़ता है मैं ये पवित्रधा का बांध रहा हूँ ताकि बुरी बलाये तुमसे दूर रहे देखो बेटा, तुम्हारा जो ग्रह है वो सही जगापर बिलकुल नहीं है, तुम्हारा हाथ आगे लाओ पिता जी, मुझे इन पर विश्वास नहीं है, मैं इसको पहनूंगा तो क्या आपको खुशी मिलेगी हाँ मिलेगी तो बांध दीजिए तुम किसी नास्तिक के तरह बात करते हो, तुम्हें अपने पिता की बात सुननी चाहिए ये कहानी है कवाल एर, तुम्हें बहुत से डरने की जरुरत नहीं है, और भगवान से तो है मैं नहीं डरता, मुझे ऐसा यकीन है वो क्यों? जब मैंने बच्पन में भगवान को बुलाया था, तो वो पिलर से निकल कर आये थे और अब मैं बड़ा हो गया हूँ, अगर अब मैं बुलाओं तो क्या वो नहीं आएंगे? सही है, अगर तुम बुलाओ तो भगवान क्या? तुमारे सारे फैंस भी आ जाएंगे सही ह्गारे तुमारे राइंगे कि और डहारां गाया अर्य क्या वह व्या कर अर्य कर डैल यहां अर्य क्या हुला फ्लिए टा ज़ि जिर खिवार इंड बसे हमने कर दो ता निज्टा ये कल के हेडलाइन्स होगी सर तुम समझे रहे हम इतनी बड़ी न्यूस पेपर कंपनी बिना एट्स के कैसे चलाइंगे रैटिकल बनो मैं मिनिश्टर के साथ अपॉइंट पर फिक्स करता हूँ ताकि उसके बारे में अच्छा एटिकल लिख सके है तुम्हें उसका इंटरफ्यू लेना चाहिए हम जानते हैं कि वो आदमी लोफर है सर तो फिर अच्छा कैसे लिख सकते हैं हम और कुछ नहीं कर सकते हैं प्लीज यू शुड डू इट सर मैंने सुना है कि कलम तलवार से ज़्यादा ताकतवर होती है अगर पॉलिटीशन पैन कंपनी का मालिक बन जाये तो पैन को और तेज होना ही पड़ेगा हाँ यह सब देखने के बाद मेरा मन इस जॉब को छोड़ने के लिए कर रहा है अगर तुमने रिजाइन दिया तो इसका सर बाकी इंपलोईस पर भी होगा सब तुमारे हाथ में है प्लीज आप सेंटिमेंटल मत हुए सर मेरी ज़्यादार फैमली ओडियन्स है सर मैं लिखूंगा आपके लिए लिखूंगा और मैं जाओंगा और मैं जाओंगा ठीक है भूलना बात कल पक्का जाओंगा हालो साह मेरे दोस्त का नंबर दो महिनों से नौट रीचेबल आ रहा है क्या आप नंबर से अड्रेस निकाल सकती है वो आपका अच्छा दोस्त है तो आपको अड्रेस पता होना चाहिए न सौहरी सर पर हम आपको अड्रेस नहीं दे सकते मैडम ये हमारे एक सब्सक्राइबर का अड्रेस मांग रहे है सौरी सर जब तकि गवर्मेंट परपस के लिए ना हो हम अड्रेस नहीं दे सकते मैडम आप जर्नलिस्ट ओ जर्नलिस्ट तब तो नो चांस ओए अब तु मेरा जादू देख नीचे देखो तुमारे लिए कुछ है ओओ फाइफ हंड्रेस दिया तो अगर तुम जेसे को अड्रेस दिया तो अपनी जोब पक्का को दूंगी मैं इसलिए हमने मांगा था चली यार रख लो वो सही था है ना मैम? अब मुझे याद आया ओ शिट मैंने भगवान से कहा था कि मेरा प्रमोशन होगे तो एक सुआट रुपे चड़ाऊंगी मैं ये काम करके आती हूँ यू कैरी ओन ओके? यार वो मुझे पर ऐसे चिला है जैसे खुच सचाई की मूरत हो लोग पैसे के लिए सब करते हैं पर उसना एडरेस तक नहीं दिया अबे अबे यह कौन गाना बजा रहा है मेरे बीने के बाद गाना बजा रहा तेरी तो रुख कोई कुछ नहीं बोलेगा मैं अभी पी रहा हूं तो मेरे इसाथ गाना बजना चाहिए स्विच ओफ आपना बने है यह तो फंद ओणे है गुद बाई यह अ गुद बॉइ भाई है है यह लाइट किसने गलो किया है यह बर्भूत है मैं उसके पास जाता हूँ ये तो शांती सा सो रहा है, ये इस दागे की शक्ती है, मैं पकड़ कर सो जाता हूँ मैंने लुगों को पर्स या चैन चुराते हुए देखा है, और उदागा चुरा रहा है बे मैं चुरानी रहा हूँ, मुझे धर लग रहा है, पर तुम मानो के नहीं, मैं भी सुरक्षित रहा हूँ, इसलिए दागा पकड़ कर सो रहाता कुछ नहीं होगा, सूजा दारू की बाध सारी जाकर और पीले कोटर पे गा सबकुछ ठीक, जाकर पीले जल निकल ऐसा क्या, ठीक है दारू तो खतम बार जाकर इह देखता हूँ कुछ end केशवा कर न है ? कर मों बोलरह?.. कर मों बोलरह, मरा अमक्रले ओ właściwie कर डब मैं हे है! कर में करने है.. बब कर चोड़देंट.. करादेंट.. कर बुद न न न गोल सबस्सक्त gap कर मि कर मि दो चोड़दें.. कर फे सी टासा.. कर चलरदें.. 항 में में तुम लोग अच्छे से सल तुम एंगा रह या नहीं पुरी रहा था कि तुम लोग अच्छे से सो थे और या नहीं आपागल, तो दूर्से नहीं सथे नहीं सता का इटाग पूरी रात मैं आरे ड़रे गायर शुआ है और इसा सुन्दर चाहरा दिखा य। तो दिस दिद नहीं दिन भी शुए इपनावाओंगा घौक्नाघ। कह मेरि मर्जीन से एफ जुछ म कि वाक्षागा का धार आप्शोड मनॉस्त तरव्छ सूप्टैंँ गराबरी मिरी मर्दीन pare-ष ए सकरष्छ सर आप खड़े की हो बैथ एप दिधे मैं आफ तुलर दुराबर वो भी बैंगलोर जैसे शहर में कैसे अच्छा छोड़ो एक काम करना ज्यादा कुसली बस अगले महीने से किराया पच्ची सजार देना सब ठीक चलो भाई आज के आज ही ये घर चोड़ देंगे ये कुछ जाधे किराया मांग रहा है भाई मुझे लगता इस घर में सिफ हम दो नहीं बल्कि एक और कोई है गलत तुम गलत बोल रहे हो ये सब कहानिया बना रहे हो क्योंकि मैंने किराया बढ़ा दिया गलत है क्या इस घर म अब भूत है हम लोग भी यहां से चलते हैं कल की बात है कि चिंता अबत करो कल मैं रिष्टदार की शादी में चाहा खाली आथा शायद वो मेरे पेट की साउंड इफेक्त था है गलत समझ ना हम एक परिवार है हम बहुत अच्छ परिवार है पैसा तो क्या क्म यादा होता क्या पतशत करना मेरे पेटक अवास्ती अपने दोसको प्रहका तो कांपने जाने करे अपने सामने लिए AG्ट कर रहाा हुदा कि मैं काम निकल वालिया अच्छ मुझे याद या जरूरी कामे तो मुझे जाना होगा रहा है मैं चलता हूं अई घुरू मैने कोई कहानी नही सच बोल रहा हूं यह दोनों ही मुझे मार के दम लेंगे या कम इन कहिए सर हाओ कैना हेल्प यू तुम्हारे एक्स्प्रेशन बिल्कुल भी बदलने नहीं चाहिए मेरे आदमी तुमारी शोरूम के अंदर है उनसे कहो सारा पैसा काउंटर पे खड़े हमारे आदमी को दे दे हलो यस मैम देखो वहां कर कोई कुछ भी मांगे दे देना ठीक है ओ भगवान मुझे पचालो एब भगवान तुमा गए अब आई गए हो तो बाहर क्यों खड़े हो अंदर आचाओ ऌह वगष्ट अुमारा शाराव और हमारा वी झासे तुमाराव 2nd आई आई बाहर क्कोलो कम पता सुमारा करना पर प्रेट खूमारा प्रेना रोववारा भ्रेकर खड़े火वा उना पर ताता, ॉवा nuta बाहर वख़े हो न्चाने उना. 0 अीजर penal刷 करtsåंस और act असदू हो भूए औरते हैं, पुछाआ करना 거iu जय थोड़ एई मेडम, आप यह सब डिजर्व करती हैं, जिसे आपको बचाना चाहिया था उसे आपने भगा दिया और एक चोर को अपने केबिन में आने दिया, इसलिए आप यह सब डिजर्व करती हैं, एखिए मैं एक जनरलिस्ट हूँ, एक रिस्पॉंसिबल आदमी हूँ, ना कि मैंने एक चीज सिखी है कि हमें एक दूसरे की मदद जरूर करनी चाहिए, अगर आप कुछ करना चाहती है, तो मुझे प्लीज एड्रस दे दीजिए, ठीक है, पता है कि आप यहीं देने वाली, एहसा मच सोचो, बेच्यारा, अच्छा इंसान है, मैंने उस दिन बिना वज किल में थी, तो उसने मेरी मदद की, अब मेरी भारी है, हम, सही, सही, हे मेरे भागवान, आज तो ज्यादे गंटी बज रही है, मैं कल जाकर उसे अड्रस दे दूँगी, हलो, मैं साक्षी बोल रही हूँ, ओ आप बोलिए मैडम, मेरी असिस्टेंट के पास तुम्हारा नमबर था, तुमने कल मेरी काफी मदद करी, मैंने तुम्हें कॉल किया था कि तुम्हें अड्रस दे सको, ओ वाव, आपके फोन में बजने वाली घंटी की किसल, हाँ, उसी स परमिशन लेकर तुम्हें कॉल किया है, तुम्हारी घंटी का शुकरिया, जो टीवी की तरहा रिपीट टेलिगास के जगे, जल्दी काम हो गया, तो कहां मिलोगे, एड्रस के लिए मिलने की क्या ज़रूरत है, एक मैसेज सेंड कर दो, बस, देखो, मैसेज किया तो वो सब कॉफी शॉपपर, ठीक है, येस, लगता है, तुम कुछ और ही करने की सोच रहे हो, अरे जाने दे, बकवास कर रहे है, एक मिनट, ए, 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 बिल का पैसा तो दे, वैसे इंटर्व्यू के तरह है, पूछो, आम तौर पर, पॉलिटीशन्स भगवान से बहुत ज़्यादा डरते हैं, सिर्फ भगवान ही नहीं, ग्रान अक्षत्रों में है, और बहुत सारी चीजों को मानते हैं, और डरते भी है, भूत और होरस्कोप में भी मानते हैं, अगर इसका सिर्फ थोड़ा सा भी परसंटेज, आप लोग हमारे देश में मानते हैं, तो हमारे देश की हालत अब तक बहुत ज़्यादा सुधर चुकी होती, देश तरक्की कर चुका होता सर, इसका इरादा कुछ करने का है, मेरा घ इसका सिर्फ परसंटेज लेते हैं सर काम का, यह डारेक्टली पूछ रहा है, यह इंटर्व्यू है, इन्वेस्टिकेशन नहीं, सर, मैं इंटर्व्यू ले रहा हूं सर, कैसी बात कर रहें आप, यह प्रैक्टिकल इंटर्व्यू है सर, गुरू, मैं यह सेंड़ेज मैं ए सर, इन सभी राक्षच की क्वालिटीच को मिला कर बनता है, एक पॉलिटीचन, हाँ, हम खर्चा करते हैं और कमाते भी एंक अरते हैं यह अधे हमारा काम है, पर इससे चुपाना और हमारे बारे में अच्छा लिखना, यह तुम्हारा गाम है ओके सर आपने जो कुछ भी कहां मैं लिख देता हूं सर मैंने जो बुला वो बस बताने के लिए था लिख कर चाह अपने के लिए नहीं तुम्हें पता है पॉलिटिक्स का मतलब क्या है पता है एक विलेज काउंसिल इलेक्शन को जीतना कितना मुश्किल होता है मुझे तो लगता है मुझे पारलेमेंट में होना चाहिए जानते हो इस मिनिस्टर की पोस्ट को पाने के लिए मुझे कितनी महनत करनी पड़ी मैंने लोगों को पैसे दिये और पूझाओ में भी पैसे लगा है पुझारियों के तो बात नेकी जीतने के बाद ये सब पैसा वापस आसिल करने में क्या दिक्कत है इंटर्वी के शुरुवात में तुम क्या कह रहते है प्राक्टिकल पॉलिटिक्स क्या है यह यह तो है वह सर मैं लिख सकूँ ऐसा कुछ बोलिए सर आप ने जो बदलाव ला है उसके बदलाव लाए जैसे मलेशिया शिंगपूर औस्ट्रेलिया ऐसी काही सारी कंट्रीज सर में परसनल डेवलमेंट के बारे में बिलकुल नही आप कहां जा रहे हैं सर कुछ ऐसा अच्छा नहीं जो आपने किया हो आपको याद हो गुरू क्या इसका पैसा देना होगा एई यह हमारा ही पैसा है हम टेक्स देते हैं ब्रो सही कहाना सर सर एक बात याद रखिए पॉलिटीशन राक्षर शब्द का कॉम्बिनेशन नहीं है ना कि जैसा आपने बताया वैसा है सच्चाई तो यह है कि एक पॉलिटीशन वास्ताव में राजा होता है जो अपने प्रजा की पूरे दिल से रक्षा करता है और प्रजा के दुख सु का पूरा खयाल रखता है हम ऐसा भी कह सकते हैं सर सर आप अच्छे काम कीजिए सर इंटर्विव में हमेशा आपके बारे में ही लिखूंगा सच में फ्लाइट में कोई दिक्कत तो नहीं होई आएम हैपी हम बैलारी में हैं अब हम बैंगलूरू कैसे जाएंगे समझ में नहीं आ रहा है अलो ब्रदर अपने एडिटर को मेरा आभार देना है हम हम उससे पसीना निकल रहा है मुझे नहीं लगता फ्लाइट में एर कंडिशनर था इस इंट्रूवे में मेरी बेज़त था जाओ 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 तुम भी जाओ तुम भी जाओ तुम भी जाओ अरे ये साम मिनिस्टर का नाटक है यार वो मेरे यह होते हुए यह सब क्यों करवारा ज़रा सोच एक बार कि हम लोग यह सब को छाप दें और क्या नहीं भाई मुझे तो यह बिलकु असली लग रहा है हुए झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झा is जैंन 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 क्या आप ठीक है एर्रिस्वांसिबल फेलोस है मुझे सलूट क्या कर रहा है एक सेंट्रल मिनिस्टर के लिए सिक्योरिटी बहुत हाय होनी चाहिए और यहां मेरे प्लेन से उतरते ही मुझ पर हमला हो गया एरपोर्ट पर पूरे पब्लिक के सामने यह यह अगर यह आकर मुझे नहीं बचाता तो आज मैं बर चुका होता ओमाई गाड़ सर इस ओके सर उस दिन वाला हमला नकली था मैंने सिंपथी के लिए था पर आज वाला असली था अनिस्पेक्टेड इस ओके सर तुम मेरे जीवन दाता हो मेरे दूसरे बाप समानो प्ली अज सर अज सर अमद बोली है उसका दूसरा मतलब हो जाए गाजए पर्वा नहीं आजसे तुम मेरे दूसरे बाप ओ अरे सर लो जो चाहिए बोलो यह एरपोर चाहिए तुमें मेरे सारी फैक्टरे एच यह तुमें क्या चाहिए बोलो मैं तुरन दे दूंगा सर अगर रख लो इसे रख लो रख लो अरे सर मेरे घर में बाइक रखने की जगे नहीं है मैं ये कहां रखोंगा सर बस मुझे छुड़वा दीजिए वट शिंपल मैं मेरा पिथा जी नमस्ते नमस्ते जाई अब चले ना अब दो सैंड्विच बच गए और दर्वाजा बंद कर मुझे तुरंत हमला करने वादी हुई है सर सर यह बिल्कुल वेस्ट ऑफ टाइम था सिदे के स्टाफ चलो आपने अपने रिंग बंद के बारे में सारी ख़बर चाहिए इसकी ख़बर बाहर नहीं जानी चाहिए ए गुरू मिनिस्टर ने तो तुम्हें कुछ भी मांगने को का था तो मुझे मेरा प्रोडूसर बनने को कह सकते थे मेरी फिल्म कंप्लीड हो जाती यह यह तो शुरुवात है अब से मैं जो कहूंगा मिनिस्टर वही करेगा अब हम साक्षी से मिलते हैं है उसे कहूं कि कृठ नहीं है है कि अलो हाई साक्षी हम किस कौफि शॉप में मिल सकते हैं कौफी शॉप मेरे ऑफिस आजा ना सुभा उसने कॉफी शॉट में मिलने को कहा था अब वो मुझे अपने ओफिस बुला रही है अरे भाई, कुछ तो मिसिंग है पक्का अगर तुम मिस्ट कॉल्स करोगे तो सब मिसिंग ही होगा करेक्ट मैडम, हमारे बॉस को देखने के बाद हर कोई देखते रहता है पर हमें एक काम है एड्रिस देतो तो हम सले जाएं मैंने यहां तुम्हें अड्रिस देने के लिए नहीं बुलाया है तो फिर? उस दिन मुझे हीरो बनके जो तुमने बचाया उसका रास पता चल गया है एक अंजान अंकल ने मुझे तुम्हारे इस नाटक में फसने से पहले बचा लिया यह ले, यह हो समले की गुंडों का बिल यह तुम्हारा कमिशन काट के है बॉस वैसे हमने ज्यादा खर्चा कर लिया है मकान का, बिजली का, बाइक का, पैटरूल का, सर्ब चीज का तुम्हे वैसे इतने से पैसे की चिंता क्यों है हमारे लड़कों ने मस्त आक्टिंग की है अच्छा, क्या कलाकार की कोई कीमत होती है किया बताओ, बताओ मैंने 300 रुपए SMS पैक पर भी खर्च की है उसका पैसा भी देना होगा अबे बस कर यार तू, कितना बोलता है कमीनो, तुम मेरे घर में ही नहीं बलकि बाहर भी ड्रामा करते हो अब मैं आग में घी डालूँगा मजा ही आजाएगा, एक दम मजा आजाएगा मौका बिलने दो उस लड़की को तो मैं सब सच बता दूँगा तो सब कुछ ऐसे हुआ है उस भूतिया मकान का मालिक हमें टॉर्जर कर रहा है तुम इतनी असानी से मुझे बेवकूफ नहीं बना सकते भगवान मेरी साइड पर है हलो क्या क्या पापा हे साक्षी, वो गिर गई हलो, साक्षी, तुम ठीको हलो, हलो, आवाज आ रही है प्लीज उन्हें बता दीजी कि उनके पिता को हार्ट अटेक आया है अरे, क्या कहरी, वो बेहोश हो गई है अयो, क्या हुआ पहले एंबुलेंस को बलाओ, जल्दी सर, सर, कोई रिस्पॉन नहीं कर रहा है प्लीज कुछ कीजी, सर, क्या कहरी हूँ, प्लीज सर हलो, अपपजी बोल रहा हूँ सर, मुझे आपसे एक अर्जेंट हेल्प चाहिए, सर मेरी एक फ्रेंड की फादर को हार्ट अटेक आ गया है उन्हें एंबुलेंस नहीं मिल रही है, सर पहले उन्हें बचाहिए, सर, आप रातना क्यों कर रहे हैं, सर चिंता मत करो, मैं उना, मैं उनका जीरो ट्राफिक में प्रबंध करता हूँ और तुरंत किसी हॉस्पिटल में भरती करवाता हूँ, ठीक है, कमिशने को कॉल करो जी सर सर, मैडम को क्या हुआ है सक्षी, अब कैसा लग रहा है, पापा कैसे है, हमने उपरेशन कर दिया है, घबराने की बात नहीं है, थैंक यू रॉक्टर, एक्छली यह इन्हें जीरो ट्रेफिक में यहां लाए है, इन्हें थैंक्स कही है, है, फिलिंग बेटर, थैंक यू सो मच, नो प्रॉल्लम, अच्छा, साक्षी, लाइफ में कोई बी चीज बिना कारण के नहीं होती, मैं अंजान होके भी तुम्हेरे पापा की जान को बचा पाया, इसी तरह एक इन्सान मेरी जिन्दगी में आया और फिर चला गया, मैं बस उसके बारे में जानना चाहता हूँ, इसलिए मैं एड्र अंधंचे में एड जिन्दगी मैं है, हूँ गोन, कोन, कोन, कोन खून खून एई क्या हुआ एए मैंने कहता रहे हैं भूत है तुमने नहीं चुना अब देखो भूत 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 बर्सा रहा है खून एए खून है हाथ मत लगा अब तुम कह जा रहा हो यहर वो टर गया है रुक रूप रुक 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 दरमत यह चत्पे क्यो जा रहा है हम् पापा सालेक कमीने बेवकूफ गदे कहीं के एक नमबर के बिकारी बासी तरकारी साले बुड़े तु यहाँ बैटाव डाया रहे है तु इतना बदसूरत है कि तुझे बाल डाय करने बड़े तु जगे टैंके पास ही टूटाव डाय कंटेनयर लेकर बैट सांडर गिर रहा है कॉह झाला क्यू रहा है आक एक पाक्द्स की रही है विना बीच के अंगूर हो एक और वाव इना बीच बाइचके अंगूर हो किस कोड़ कर ने जाए क्या है काले गण गदे लुत शे ड़े अ한다 है is tam the right केशोब दो गया है केशोब कि को दो उसे कि थे उत हमाई तुझा जोड़ूमा राही साले कमीने मोटे गेंडे तू छोड़ मुझे, आज उसकी बेंड बजा गया तो, अरे जाने जाए या, अवे टावल गिर रहा है, छोड़, उस साले मोटे ने देख मुझे कितना शराब दिया कि मैं काब रहा हूँ, इस गर में आज ही बजी सी चीजे होती है, हम शांती से जी रहे हैं क्योंकि तुम् अरे यार, अब तक मुझे डर नहीं लग रहा था, अब मुझे डर लगने लगा है, कहां गिरा होगा भाई, ओ, तुम दोनों के लड़ाई में कहीं गिर गया होगा, खेर जाने दे, वैसे भी मैं उसा निकालने ही वाला था, अच्छा हुआ वो खोदी गिर गिर गिया, ते क्या होगा, क्या है, क्या है, क्या है, क्या तुमने मुझे जगाया, बोल, तुमने मुझे जगाया, बोल, तुमने मुझे जगाया, और बोल रहा है, मैंने तुम्हें जगाया, तुमने मुझे जगाया, और बोल रहा है, मैंने तुम्हें जगाया, तुमने मुझे जगाया चलो चलो सोजाओ अब जब तुमने धाका खोल ही दिया है तो तुम्हें पता चल रहा है ना कि यहां भूत है अई सोजा तू चल भूतिया कहानी बना रहा है फाल तूमें बॉस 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 तुम मेरे साथ लुकाचिपी का केल केल रहे हो मैं नए डरूंगा मैं नए डरूंगा मैं नए डरूंगा बॉस बॉस भास झाल झाल मुझे नीन नहीं आ रही है तुझे भी नीन नहीं आ रही है क्या जिस टाइम पर तुम इस तरीके से खड़े थे मेरी तो दिल की दड़कर रुग गई थी मेरी जिंदगी में ऐसा पहली बार हो रहा है मेरी जिंदगी एक ख़र मूवी बन गई है ओ लोर्ड शिवा, ओ लोर्ड शिवा केशव, क्या है तुम्हारा चश्मा है? मेरे पास कॉफी के पैसे नहीं, तो चश्मा कहा से लूँगा? अलो बॉस, तुम्हारा नियो गैड़ तो बढ़िया है, मुझे थैंक यू भी नहीं करा, लेफ्ट, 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 अरे हमें तो लेफ्ट जाना था, तो स्ट्रेट क्यों जा रहे हैं? आप तुम दर गए थे, इसलिए भगवान में मानने लगे? हे, हमें वहां से लेफ्ट लेहिना था तो, हम मंदिर के सामने क्यों हैं? में वहां कब से लेफ्ट लेफ्ट चिल्डा रहा था, मुझे लागा कि तुम्हें मंदिर जाना है इसलिए मैं चुप रहा हैं? मंदिर और मैं, तू पागल हो गया क्या, पक्वास कर रहे है, अच्छा सुन, मैंने कुछ किया क्या, तुम रात को ढंक से सो ही नहीं हो ना, इसलिए ऐसा लग रहा होगा, चलो आफिस चल कर ब्रेक्फ़स करते हैं, कुछ ऐसा खाएंगे जिससे माइन फ्रेश हो जाए, गु उस सैट को फर्स्ट बीच पे रखना, सर, आपने एक बहुत बड़ी गल दिखी, आपने अपाही जो पे आडिकल छापा होता तो, बहुत से जिन्दकियां बज जाती सर, कौन सा आडिकल, क्या क्या रहे हो? आप क्यों खड़े हैं सर यहां पर, मैं यहाँ बैठा क्यूंग अच्छा जुक मार्तिया, हाँ सच मैं आओ बैठो, यह बहुत जरूरी बात है, सुनो, भी सरूजी दीवी को लाइफटेम अचीवमेंट का अवार्ड मिला है, उन्होंने इंटर्व्यू के लिए अपोइंटमेंट तिया है, क्या तुम उनका इंटर्व्यू लोगे? बिल्कुल सर, यह तो बहुत खुशी की बात है, उनका एड्रेस भेजिए, मैं पहुँच जाओंगा सर, ओके? ठीक है, शूर. सर, मैंने बाहर कुछ किया था क्या? मैं बैठा हुआ था और आप खड़े हुए थे सर? जाओ, मैं तुम्हें, हैड्रेस मैसेज कर दूँगा, जाओ. नमस्ते मैडम. नमस्कार. में गॉड़ ब्लेस यू. तो मेरे पैर उपर क्यों गिर गए हां? मैं तो बस आपका आश्रिवाद ले रहा था. पिता जी ने बड़ों के पैर चुने का मतलब बताया है. इसलिए मैं ऐसा करता हूँ. आपने मुश्किले जहली हैं. बड़ी महनत से आप यहां तक आई हैं. इसलिए हम सब को आप से सीखने की बहुत जरूरत है. तुम्हारे पिता ने तुम्हें बहुत अच्छी सीखती है. तुम्हारे जैसे लड़के को इंटिव्यू देकर मुझे बहुत खुशी होगी. ठैंक्यू मैडम. जब भी कि टू ड़ानी चिनम्मा का नाम याद आता है, हमें आप याद आती हैं. आपको लाइफ टाइम अचीव्मेंट अवार्ड मिला है, आपको कैसा लग रहा है? उस दिन मुझे लाइफ अचीव्मेंट अवार्ड मिला था, जब लोगों को मेरी आक्टिंग काफी पसंद आई थी. अब ये सब तो भगवान की कृपा है, उसके आगे हम क्या हैं? वा, एक्सेलेंट वोर्ड्स. ये डॉक्टर राजकुमार ने कहा था, जब उन्होंने मेरु ड्रामा में काम किया था, वो अपने फैंस को भगवान मानते थे. मैंने उनके साथ काम किया, तो उनसे ना सीकूँ, ऐसे कैसे हो सकता है? आज भी वो अक्टिंग के किंग है. अच्छा, आपकी फेवरेट फिल्म्स कौन-कौन सी, बताईए? वो कौन है? वो फिल्म आपको क्यों पसंद है मेडम? क्योंकि तब मैंने एवर्ग्रीन सूपरस्टार और फ्यूचर सूपरस्टार दोनों के साथ उस मुवी में काम किया था. वो तो ही गोल्डन एक्सपेरियंस था. अरे क्या हुआ? क्या बात है ना? अरे क्या हुआ? अरे क्यों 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 करूए? मुझे क्यों मारा क्यों मारा मुझे बोल क्यों मारा मुझे मुझे क्यों मारा क्यों मारा मुझे क्या इंसाफ मांगना गलत है वो कौन है मुझे क्यों मार रहे हो तुम अरे क्यों मुझे क्यों मुझे मुझे हिसे हैं तो हिसे हैं? सर्ण सर्फ जिसे है बढ़ी है बढ़ी है झाल अड़ो रड़ो सचथ pleasant अँ वब हुआ हुआ वग क्या हुआ यहां पर? मुझे क्या हुआ है? क्या मामले को यह रफा दफा करें? नहीं. क्या? 500 और दू? 200 और दो. 200 और? क्या मैंने कुछ किया था? अरे बताना. तुम क्या बोल रहे हो? गगन? अकिर हुआ क्या था? क्या हुआ सर? सर आप यहां पर क्यों आएं सर? नहीं सर बिलकुल नहीं. यह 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 बंदा पागल हो गया है. तुम ने उसे क्यो मारा? मैंने मारा! किसे मारा? ओः बी सरोच डेhington को मारा क्या? यह यह भगवान? सरोच डेवी नहीं। तुमने यहां के वईैपी केश्ट प्राभाकर रेड़ी को मारा. फेमस क्रीमिनल लॉयर. तुमने उसे क्यो मारा? जब अमारा रहा यह वो तो उसने कंप्लें नहीं कि और मैं यह देलीट करवा दी तर मैं उसे क्यों अरूंगा ज़िए यह नाम तु मैं पहली बार आपके मुझे सुना उन सर अर मैं तो मैं तो मैंडम का इंटर्विव ले रहा था मैंडम का है सर वहारी लडाई देखकर उन किसी अंजान आदमी को क्यों मारूंगा अखिर, मैं ऐसा इंसा नहीं हूँ, सब के सब लगता है पागल हो गये हैं, कुछ समझ में नहीं आरा, प्लीज आप ऐसे यहां पर, क्या मैंने कोई ऐसा सवाल पूछ लिया, जिसकी वज़से आपको ग्लुकोस चढ़ाना पड़ गया, नाम क्या है तुम्हारा, मैंने बताया तो था गगन दिख्षित, मेरा नाम है, नहीं, हमें तुम्हें आक्टिंग का राजा कहना चाहिए, मुझे माफ कर दीजी आप, अगर मैंने आपका इंटर्व्यू खतम नहीं किया, तो मेरा जनलिस्ट होना ही बेकार है मेडम, इसलिए वोजब छोड़िये, मैंने इंटर्व्यू खतम कर देते हैं, आपका फेवरेट फूट, फेवरेट फिल्म, फेवरेट कलर, अम्मा प्ल प्लीज, प्लीज बताएए, प्लीज, प्लीज अम्मा, प्लीज अम्मा पताएए न, प्लीज, तुम्मे मुझको एक, एक छोटा बच्चा नजर आता है, पूचो, किस ने ये सब किस ने किया तुम मेरे बर्डे के लिए आये थे और अभी हॉस्पिटल में हो मैं उसे नहीं जानता उसे पहली बार ही देखा था मैंने पर मारते वक्त उसने जो कहा वो मुझसे जुड़ा हुआ था साथ ही तुमारे और मेरे इलीगल बिजनस से भी जुड़ा हुआ क्यों समझ रहे हो ना तुम सच में हाँ इसी कारण से मैंने पुलिस कंप्लेंट नहीं करी मैं लॉयर हो फिर भी अपने आप पर मुझे शराम आती है आज शाम को मेरी बर्डे पाड़ी खत्म होती मैं उसके बारे में जानकरी निकालना शुरू कर मैं भी डूंटा हूँ इस घर में आने के बाद तुम्हें कुछ अजीब नहीं लगता हमने धागा शांती और नीन सब खो दिया तुम्हें नहीं लगता जब से हम यहां पर आये हैं सब बुराई हो रहा है अब एक इस घर में आने के बाद हम मिनिस्टर से मिले ठीक है ना साक्षी ने एडरस भी दे दिया भी सरोजा देवी का इंटर्व्यू भी हमने लिया हमें पॉजटिव रहना चाहिए बे तभी हमें मैसूस होगा कि हम घर में नहीं जननत में हैं डेक फोन बज रहा है फोन बजने से सब सच हो गया यार तुम तो बिलको स लड़के की तरा बोल रहे हो अब देक मि बड़े सेलिबरेट नहीं कर रहा होता, फ्यूनेरल आज मेरा फ्यूनेरल होता मैं जरूर आँगा सर, सर मेरा एक दोस्त फिल्म डारेक्टर है क्या मैं उसे भी लेकर आ सकता हूं सर प्लीज सर बिलकुल बिलकुल, यह फ्रेंड्स आप माय फ्रेंड्स थेंक्यू सर ठीक है मैं आपसे यह ही रहूँगा, तुम बिल्कुल सहीते, यह तो भगवान का गहर है, अहा, तु खुद को सिचुएशन के हिसाब से बदल लेता है, इसलिए भले ही तुम भगवान को मानते हो, लेकिन तुम में भगवाने मैं नहीं मानता, मैं रात को मैसेज करूँगा, हलो से, हलो, यह देखकर तो लगता है, जननत में, नौलेज शो आफ से बैटर है, यहां के डेकोरेशन के पैसो से तो मेरी फिल्म बन जाएगी, मुझे मिनिस्टर से मिलवाना, अबे, इसलिए तुम्हें यहां पर लाया हूँ, यहां पर तुम अपरी स्किल्स को दिखाना, ओके, गुरू, बाहर, स्किल्स दिखाने के लिए थोड़ा पीना पड़ेगा, देख पी कर कोई नाटक मत करना, ठीक है, यहां पर मीडिया आई हुई है, अकेर आथा तो जरूर कोई हरकत कर देता, लेकिन तु मेरे साथ आए हो तो इसलिए सम अगर पहले निकल जाएंगे तो क्या हो जाएगा, नहीं तो उनकी जिंदगी खत्रे में होगी, तब तक हमें महमानों का मनोरंजन करना था, इसलिए हमने बार और बेंड का अरेंजमेंट करवाया है, गुरू जूस, अरेंजमेंट बढ़िया है, थैंक्यू, तुने कुछ के हैं अर्ण के हैं तुस, कैंगाँ, तुने का यह मिएंगाँ नहीं किया ना तुने, क्योंकि पीने के बाद मैं होड़ा हूँ त्योज होश में क्या होता हूँ ऐसकि अर्वारम क्रूकर त्रत esté हो थुपकर थ्छा मसक्तितितित को क्यों की आएगा और थेंप यहां लू सेंट्रल मिनिस्टर श्रीमान घंशाम यादव कुछ सेकंड्स में आ रहे हैं यार केशव मिनिस्टर आने वाला है और मुझे बहुत पसीन आ रहा है बहुत जादा गर्मी लग रही है मुझे स्वेट निकल रहा है अरे काम करो कि दूदू यू-यू-यू-यू-यू-यू Jacqui आपीबॉर्ण्ध बार्टे लाते के लाया जाए सिर। सेंचिंद्ध और टांसिंद career 건지 देखिए वो रहे सर यहां यह चश्मा यहां पर कैसे आगिया कौन है अपाजी हाजी हाजी अपाजी अपाजी अपना हा था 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 क्या कहा हाथ हटा अपना मैंने कहा हाथ हटा हाथ हाथ कर अपना हुआ कर अपना है यह अपना अरे तुम आप़ शांत क्यों गए अरे यह तो बंडे बेश था क्या ये सच में बर्दे बेश था? हाँ, बर्दे बेश था, तालिया बजाओ! मिनिस्टर के लिए चेर! बर्दे बॉइ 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 के लिए चेर! तुम मेरे फ्रेंड हो, मेरे जिन्दगी बचाने वाले रक्षक हो, I love you, I love you, I love you अपड़ी आपड़ी आपड़ी तुम आपड़ी साथ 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 पुजब इंश कर दो रखा है फुछ इनाओ भात जुछIO छिवसों रिए बात! जिएर आई भी तो, वात! taught this नए नए बात! सर, सर उन्हें मारिये वार अरे मुझे क्यों मार रहे हो, तुम मेरे फ्रेंड नो, चोड़ो मुझे अरे क्यों, चोड़ो मुझे मुझे तुम ने मुझे क्यों मारा, मैंने नियाय मांगा था, क्या ये गलत था मुझे तुम्हारी मोच चाहिए, तुम्हारी मोच चाहिए मुझे घंचाम यादव पर गोस्ट अटक, ब्रेकिंद्ट इन्मीज अटक आं सेंग्रोल मैंनिस्टर घंशाम यादव मैनिस्टर के बर्दरे बार जर्रलिस्ट गगान दिक्षट में मैनिस्टर को प्रेस, पॉब्लिक और पुलिस के सामने किया हमला रहे, इस ही ने मुझे मारा था, यही था तुम्हें मानने वाला भी, यही था? हाँ गुरुजी की कहें मुताभिक ही, मैंने आट बजी पार्टी शुरू की फिर यह कैसे हो गया? मुझे अपने उपर होने वाले ग्रान अक्षट्रों के असर का पता होना चाहिए फिर यह सब कैसे हो गया? है? गुरुजी का है? सर, वो जिसने मुझे बचाया वही मुझे मार रहा था, इसका कोई तो कारण होगा गुरुजी गुरुजी आ रहे है ग्रान अक्षट्र, सिता रहे बेवकूफों वाली बाते मत करो उसने हमारे पास आकर हमें ही मारा इसका क्या मतलब हुआ? हमें उसे मारने के लिए हमारे आदमियों को भीजना चाहिए ए, पून दो लिजी वो है कहा? ए, दूर रहो सर चला रहे है इस्टब मत करो में के बाद मैंने क्या किया कुछ समझ नहीं आ रहा कुछ भी याद नहीं मुझे रुखिये, मैं पूछता हूँ सर ठीक है सर बेल पेपर्स वो मेंटिली बिमार है इसलिए उसका बरताओ ऐसा है कॉंस्टेबल, सर याओ लोग क्या कहते हैं मुझे इससे कोई फरक नहीं पड़ता चाहे वो तुम्हें पागल गहे उसका क्या महत्वा है अब पता नहीं क्या होका पापा, मुझे अब विश्वास नहीं हो रहा कि मिनिस्टर को मैंने मार रहा है सच क्या रहा हूँ मैं पापा, आखिर मैं उसे क्यों मारूंगा मिनिस्टर प्यार से मुझे अपपा जी बुलाते है चाहो तो आप केशव से पूछ सकते हैं कौन तुम्हारा दोस्त जानते भी हो तुम्हारा दोस्त टीवी के सामने क्या बख रहा है प्राबलम तब से शुरू हुई जब से उसने अपना दागा खोल दिया उस घर में भूत है और उसी भूत ने उस पर कबजा कर रहा है तुम्हारा नॉंसन्स उसके फिल्म पूरी नहीं हुई है इसलिए वो कुछ भी बकते जा रहा है पापा वो कुछ भी नहीं बोल रहा सरा ये देखो देखो पता चल जाएगा देखो इसे मैं गंशाम यादव गोस अड़क पर एक नए अमोड गगन दिक्षित को बेल मिल गई है वो सेशन से बाहर आ रहे हैं क्या वो पॉसेज हैं या फिर गुसे में हैं चलिए उनी से जानते हैं पीची हाटर ले विश्याटर ओ만ो भी याद में बाद हैं घुछ जए कभा है वह दोर्ब्सरवल भी भी행प महँएव दोर्थरे अचल के विव काउल मोप उन्रव्सरण उन्रच्टक्रथर ग्रेव नहस्टकल जएठक पीचे यड़ह या जएवा में है वीफ़ जई आप आगे वेलकम देखिया आपके भग को कैसे बेर एमी से मारा है उसते हैं स्वामी जी पर एक छोटा सड़ा उट है वो मेरा दोस्त है या दुश्मन मैं समझी नहीं पा रहा हूँ इसे देखिया ना ये उसको जानता था ना वो इसको जानता है पर तब भी उसने इसे इतन माρα हई आप ही हमें बचा सकते हैं उसने नहीं किया है उसने तु में नहीं मारा हालो मार्टर अीज जिस ने मिनिस्टर पर हमला किया था उसे बेल मिल गई है एं यह तुम्हारे जुनियर लोयर का गहरे है ना वही पर तो हमने ने यह सारा सच यह आत्मा का काम है आत्मा का तुम्हारे किये गए पापू की सजा तुम्हें मिल रही है औरना आगे तुम्हारे साथ जो कुछ भी होगा उसका जिम्हेदार मैं बिलकुल भी नहीं होगा सवामी जी आप बस बूली कि हमें क्या करना होगा मिनिस्टर घंशाम यादव पर जिस रिपोर्टर ने अमला किया था वो बेल लेकर घर आ गए हैं ये उनका घर है उन्हें यहां आई हुए बस दो हफ़ते ही हुए हैं इसे इस एरिये का भूतिया घर भी कहा जाता है एक इनसान ने यहां पर खुद कुशी की थी क्या वही आत्मा अब गगन को परिशान कर रही है अगर आत्मा वाली बातें सच हैं तो आत्मा मिनिस्टर को क्यों मारना चाहती है मिनिस्टर को इसका जवाब देना होगा तुमने एक बड़ी गलती करती तुमने mental illness बताया है इससे इसकी पागल होनी की समावना बढ़ जाती है पर मेरे पास कोई और रास्ता नहीं दस है क्या बक्वास है इसने किसी रास्ते में चलते किसी आम इंसान को नहीं मारा है सेंट्रेल मिनिस्टर को मारा है कोट किसी दूसरे कारण से इससे नहीं छोड़ती तुमने बड़ी गलती की है हलो सर उठो उठो और घर जल्दी खाली करो खाली करो अब पूरा देश जानता है गर जल्दी से खाली करो जो यहां से जरूर जाएंगे हमें भी ऐसे घर में रहने का शौक नहीं है चलो बेटा इस घर में आत्मा बसी है ओ आप लोग चुप बैठेंगे प्लीज आप आत्मा की बात कर रहे हैं न मुझे इस पर विश्वास नहीं है मैं उन सवालों के जवाब ढूंड रहा हूँ जो मैं समझ नहीं पा रहा मैंने लॉयर को मारा है मगर इस बात का सबूत नहीं है मैंने मिनिस्टर को क्यों मारा मैं खुद नहीं जानता इसने मुझे शराब पिलाई थी आप लॉजिकली क्यों नहीं सोच रहे कि सराब पिने के बाद ये सब कुछ हुआ है फिर आप क्यों इस घर को और यहां हुए सुसाइट को आपस में जोड रहे है बाकी चीज़ों को मत जोड़िये एक साथ ये सब कुछ गलत है साक्षी तुम्हें लोगों को समझाओ प्लीज मुझे भी यकीन नहीं हो रहा है जैसा कि ये कह रहे हैं तुम पर जरूर किसी आत्मा का साया होगा वोट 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 नॉंसेंस अरे मैं वहाँ उपर जा रहा हूँ मुझे जाने तो इस घर का अड्रेस और जो अड्रेस तुम धून रहे थे दोनों एक ये हैं तुम्हें वहाँ नहीं जाना चाहिए देखो शूती क्या इसी घर में रहती थी शूती शूती मेरे पास आने की जगा तुम इन लोगों को क्यू परिशान कर रहे हो तुमने खुद खुशी क्यू की तुम्हें जिन्दगी पसंद थी तो फिर खुद खुशी क्यू की पता नहीं उसने खुद खुशी क्यू की मुझे उसके और तुम्हारे बीच का रिष्टा नहीं पता पर तुम पर ज़रूर शूती का कबजा है तुम्हें मुझे उसके मरने का कारण बताना होगा शूती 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 मीडिया की लोग कह रहे है मिनिस्टर ने उसे मारा होगा शूती की जो आत्मा है वो अपनी मौत का बदला चाहती है शूती, शूती हेई, गगन तुम्हारी आखों में आसु मैंने कभी तुम्हारी आखों में आसु नहीं देखे तुम रो क्यों रहे हो, क्या बात है, कौन है शूती एक साल पहले मैंने एक आर्टिकल लिखा था डिसेबल्ड फंड्स अलॉट्मेंट के बारे में उसने उस आर्टिकल के ऊपर कमेंट किया था वो कमेंट उस आर्टिकल से विचादा अच्छा था वो थी शूती हमारी दोस्ती शुरू ही और हमने एक दूसरे के नंबर एक्सचेंज किये मुझे उसे प्यार होने लगा मैं उससे सच में प्यार करने लग गया था दो महीने पहले कुलकता एरपोर्ट पर पहली बार मैं उससे मिला था वो दिन मुझे आज भी आदे कर में इस भी आदे प्यार दो प्यार अशने किये जसा प्यार युझे आदे बादे प्यार आदे कि फ्लाइट डीले हो गई थी हम चले किस तरह जाना है मजे और ओ सॉरी सॉरी उस तरफ से आओ कि अचानक कुलकता कैसे आना हुआ तुम्हें देखने का मन कर जा था तुम्हारा यह सफेज जूट सुनकर मुझे जरा भी खुशी नहीं हुई सच कह रहा हूं जल्दी कि से अपना असरी कारण बता दो मुझे यहीं सच है मैं बस तुम से मिलने आई हूं तो ठीक है मैंने मान भी लिया तो कोलकता में तुम किस होटल में रुकियो यह बताओ जल्दी बताओ मैंने कोई होटेल बुक नहीं किया है मजा करी हो क्या तुम तुम अभी फेस्टिवल स मुश्किल है सारे होटल फुल होंगे ओ मुझे अपने घर लेकर नहीं जाओगे अरे बॉस तुम यह सोच रहो कि जो तुम कहना चाते थे वह मैंने क्या दिया मुझे सुनकर अच्छा लगा बल्कि बहुत ज्यादा अच्छा लगा प्लीज अब सच बता दो क्या तुम कोल कि कृवाइड गुचा अट गुचा अबल्कि लड़कि लड़कि लाइव नहीं गलफरंडी तो मेरी दोस्त है यहाँ अच्छा तो मैं यहां पर रहता हूं अर्म्हाँ जो अब से लिखे, गोज़ एक तीन नहीं दो नहीं है। तीसरा रूम मेरा है, जब मैं बुलाओंगा तू आप अगा। आप ठीक है। टू मिनिट्स आप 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 अगा। घर की हालत तो बहुत जादा खराब गी। ये भी आगई। जब महमान आते हैं तभी इस घर की सफाई होती है। जरा एसे चेक करता हूँ, लगता है दूसरा कुशन लेना ही पड़ेगा। ये बुक्स तो मेरी समझ में ही नहीं आती है। मुझे इन्हें बेच दिना चाहिए था। इसे अभी यहीं पर रहने देते हैं। ये पुराना हो गया है। ये क्या है। ये क्या है। ये बुक्स शेलफर होगी तो घर्जादा साफ दिखाई देगा। तुम.. तुम आज़े यार। इतनी भी क्या अरजंसी थी। अच्छा टॉलेट जाना होगा उस तरफ राइट में। अरे नहीं, सिर्फ दो मिनिट्स नहीं, तुम्हारे कमरे की सफाय में एक हफता लगेगा। तुम इसे छोड़ो, मैं अज़ेस्ट कर लोगी। थैंक्यू सो मच्छ। ये बैचलर का रूम है, एज़ेस्टो करना ही पड़ेगा। वैसे भी मैं इतना अच्छा इंसान नहीं हूँ, जो कि तुम से कहे कि तुम उपर बैड़ पे सो जाना, मैं नीचे यहां सोफे पे सो जाओंगा। तुम यहां पर रहने के लिए अगर आही गई हो तो मैं बैड़ पर सोँगा। और तुम्हें नीचे यहां सोफे पर एज़ेस्ट करना होगा। ओके, नो प्रॉब्लम। अरे पाप्रे, इतनी जल्दी तुम मान भी गई। मुझे लगा कि तुम लॉयर हो थोड़ा बहस बहस करोगी और फिर मानोगी। लॉयर्स उनसे बहस नहीं करते जिनसे प्यार करते हैं। अहां। सॉरी। टी। ओ टी। यह शो शो एक मिनिट। प्लीज तुम चेंज करो रिलैक्स हो जाओ। मैं भी लाता हूं। ओके। हेई, मुझे अब सच बताओ। तुम कोलकता किस लिए आयो बोलो। मैं केस के इंवेस्टिकेशन के सिलसले में आया हूं। मुझे लगाई था। तुम यह किसी खास काम से आया होगी। लेकिन तुमने भरोसा करके मेरे साथ रहने का फैसला कर लिया। डेली ग्रेट। अब हमारे देश में भी लड़कियां थोड़ी सी बोल्ड होती जा रहे हैं। अच्छी बात है यह। थैंक्यू इस कब को कहा रखूं। मुझ को मत देना। अच्छे से दो कर वहां शेल्पे रख देना। उस तरफ शेल्पे रख रख देना। शुर॥र॥ शुर॥ मेरा चश्मा गे रहा और ये मैं भी एक तरह से अपाहिच हूँ बिना चश्मे के मुझे दिखाई नहीं देता मेरी छोड़ो भगवान ने कितनी सारे अपाहिच लोगों को बनाया है कितनी मुश्किल होगी उनकी जिंदगी तुम्हारे आर्टिकल के बाद ही मैंने ऐसे अरे श्रुती वो तुम मैंने पेपर के लिए ऐसे ही लिख दिया था तुमने क्या उसे सीरियसली ले लिया पता नहीं पर तुम्हारे आर्टिकल ने मुझे में मदद करने की इच्छा जगाई तुम्हें पता है हमारे देश में अपाहिच लोगों के लिए कितना पैसा अल हमारी ओफिस क्लग का एक बेटा था उसका नाम था गंगाधर टेन स्टांडर्ड में टॉपर था वो भी अपाहिच था उसको सरकार में एक ट्राइसिकल दे थी त्यान से चाही का लच्ची है ना यूरोज़ की त्यान से च्वाकश कहरी है फुझ सबस्क्स है जिए सबस्टेव के इसल थी कर लोंगहताँ i साइकल पाने वाले दिन ही एक्सिडेंट में वो मर गया डूपलिकेट प्रोड़क्ट देने की जगह अगर वो कुछ ना ही देते तो आज वो जिन्दा होता हमारी सीनियर लॉयर प्रभाकर ने ये कीस हैंडल करने का सोचा था प्लीज काम डाउन शुदे उस दुपलिकेट साइकल के हर पार्स के टीटेल ही खट्टी करो कुछ भी मत छोड़ना वो कितने पावरफुल है इसकी जिन्ता नहीं है मैं हैडल कर लूँगा बस हमें ये केस हार ना नहीं है ओके मैंने साइकल के डिफेक्ट्स के बारे में पता लगाया तो फिर क्या हुआ फिर क्या केस अब तक सॉल्व ही नहीं हुआ लेकिन क्यों? मेरा सीनियर लॉयर प्रभाकर रेडी घंशयम यदव का पार्टनर बन गया गंगाधर जैसे आम इंसान के केस को सीरियसली नहीं लिया जाएगा हमारी मेडिया इसे जरूरी नहीं समझेगी मैंने तुम्हारे बैंगलोर ब्रांच की एडिटर अविनाश को भी बताया मैंने उनसे कहा कि हम पब्लिक अवेर्नेस फ़लाने के लिए आर्टिकल्स पब्लिश करें मैंने बहुत बार कॉल किया, रिक्वेस्ट भी करी लेकिन उन्होंने कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया इसलिए अब मैं देश भार में ऐसी केसिस की रिसोर्च कर रही हूँ एक मिनिट हो कितनी खुबसूरत है इसका कैरेक्टर और इसकी भावनाए बहुत अच्छी है यह कितनी मासूम लड़की है वो चश्मे के वेना नहीं देख पाती है तो क्या मैं पुरी जिन्दकी इसकी आँखे बनूँगा ना इनीड यूर हेल्प मुझे खबर मिली है कि ऐसी केस की जानकारी कोलकता की एक जगा से मिल सकती है तुम्हें मुझे वहाँ ले जाना होगा शूर मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा तो कल मुझे काली माता की मंदिर ले जाना कल काली माता का आशरवाद ले ले लेंगे फिर चलेंगे ठीक है ठीक है काली मंदिर के बाद ही चलेंगे है तुम यह क्यों लगा रहे हो कौन से भगवान की फोटो है खुदी देख लो है यह फोटो तो तुम्हारे आर्टिकल की है हम इसी आर्टिकल के वज़े से हम दोनों मिले हैं मेरे लिए तो यही भगवान है समझ गई इसलिए यहां लगा दिया ओके तुम अंदर बेट पर सो जाना और मैं बाहर सोफे पर सो जाऊंगा पर सुभा तो तुमने कुछ और ही बोला था अरे मैंने तो अपना मन बस ऐसी बदल लिया ठीक है ना मन बदल गया तो जगे भी बदल रहा हूँ तुम अंदर सो जाना राम से मैं सोफे पर सो जाऊंगा गुड नाइट तुम अंदर क्यों नहीं आए भागवान पर भरोसा नहीं करते क्या है कि मैं लोगों और रिष्टों पर ज्यादा विश्वास करता हूँ ना कि भगवान पर अगर तुम सब के लिए अच्छा सोचोगी तो आस पास के लोगों के साथ अच्छा ही होगा यही भगवान है अगर तुम लोगों के साथ बुरा सोचोगी तो बुरा ही होगा और यह शैतान है देखो शुर्ती तुम खुद को ही देख लो तुम अपाहिज लोगों के लिए इंसाफ मांग रही हो और मेरी निज़र में यह बहुत अच्छी सोच है इसलिए मेरे लिए तो तुम ही काली माता हो साक्षात काली माता है थांक्यू हे भग्त क्या चाहिए तुम्हें मांगो मांगो पता नहीं क्यों मैं तुमसे बहुत स्यादा प्यार करता हूं शुदी शायद प्यार चीज ही ऐसी है मांगो तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया यह सब मेरी अच्छी यादे रहेंगे क्या मैं तुम्हें आलव यू बोल दूँ शुदी क्या बात है कुछ भी नहीं प्यार के बारे में तुम्हारा क्या खयाल है लाव ना इस वांडर्फुल फीलिंग दुनिया में इसकी जरूरत है मेरा भी जानते हो दुनिया में सबसे ताकतवर हथियार प्यार ही है मेरे अंकल ने बचपन से मुझे अंधेरे में रखा जितना हो सके जोड बोला और एक दिन अनात आश्रम भेज दिया वो कोट में नकली गवाह बनकर जाया करते थे वो शुरू से ही ऐसा करते रहे थे और जब मैं लॉयर बनी तो मेरे ही हाथों पकड़े गए मुझे यकीन नहीं होता मुझे से पैसे मांगने के जगा पर आप कोट में नकली गवाह बनकर चले आए और ये तो हाफ मरर केस था शुरूती मैं क्या करता मेरे भी खर्चे है कितिनी बार मैं तुमसे पैसा मांगता अगर आप मुझे से प्यार करते हैं तो ये सारे गलत काम छोड़कर अच्छे काम करना शुरू कीजिए मुझे प्यार करते थी इसलिए ये सब काम छोड़ दी उन्होंने और अब एक सिक्योरिटी आफिसर के तोर पर काम करते हैं ये होती है प्यार की ताकत अगर मुझे कुछ हो गया तो क्या तुम उनका ध्यान रखोगे हे शुरूती आखिर तुम्हें क्या होगा हम चलें फ्लाइट के लिए देर हो रही है ना हाँ, चलो हाँ, मैं प्यार का इज़ार करना चाहता था पर उसके अंकल बीच में तपक यहां कुछ नहीं काय पाया अब कार में कोशिश करता हूँ सो मिस्टर गगन हम वाई यू सो साइलन्ट कुछ नहीं बस तुम्हारे लिए इज़त और जादा बढ़ गई है लोग बहुत मतलबी होते हैं लेकिन तुम तुम दूसरों के भलाई के लिए लगातर लडाई कर रही हो यह अच्छी बात है तुम एक बहादूर लड़की हो शुरती बहुत बहादूर अगर मैंने मुझे नहीं कहना चाहिए तो यह तो यह तुम्हें इसको चूलिया इसका मतलब की तुम्हें कुछ नहीं पूछना चाहिए है यह यह तुम्हें इसको चूलिया इसका मतलब की तुम्हें कुछ नहीं पूछना चाहिए है यह यह तुम्हें कुछ नहीं पूछना चाहिए ह बाइ सुरी एक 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 स्क्राण g थे सुरी टेक है छोई रान भीकracIAN खोईट़ में किया प्यार का अचार कर दू मैं क्या कह दूँ इसके शुरती, बने मिननेट बने मिनेट शुरती वो मैं बोल दे यार बोल दे यार प्लीज I really love you तुम तुम भी लडकों जैसे ही निकले आपी लडकों जैसे ही निकले I didn't expect this from you ओ, आ, हे, प्लीज, जल्दबाजी में कोई फैसला मतलो, यहां पर बहुत जाधा पॉलुशन भी है, तुम फ्लाइट से जाने वाली हो, बादलों के बीस से होकर फ्लाइट जाएगी, वहां पर मेरे बारे में सोचना, फ्रेश माइंड से सोचना एक बार, लेंडिंग होने के लड़कों को शरम भी आती है न, मैं तुमारे फोन का इंतिजार करूँगा, वह लास्ट मिटिंग थी, उस दिन जो उसका फोन सोच आफ हुआ, तो आज तक उसका फोन आउन नहीं हुआ, सोशल मीडिया में उसका कोई अकाउन नहीं है, मुझे लगा कि, शायद वो मुझे पसंद नहीं करती, इसलिए वो मुझे एवाइट कर रही है, दो महिनों से मुझे उसका एड्रस नहीं पता था, इसलिए से ढूंडते हुए यहाँ पर आ गया, मुझे लगा शायद हम दोस्तों रही सकते हैं, शुर्ती खुदकुशी करने वारी लड़कियों में से बिल्कुल नहीं, शायद से वो सच बोल रहे हैं, वरना तुम सेम घर में ही क्यों आते, उस धाकी को क्यों खोलते, शुर्ती की आत्मा तुम्हारी शरीर में है, इसलिए यह सब हो रहा है, शायद बाहर लोग सच ही कह रहे हैं, सवामी जी, सुना अपने, सवामी जी, अगर उस पर आत्मा ने कबजा किया है और उसने हमें मारना शुरू किया, तो यह तो पक्की बात है कि हम तो मरी जाएंगे ना सवामी जी, हमें किसी तरह बचा लीजी, सवामी जी, उसके अंदर जो आत्मा हैं, उसको आज ही निकलना होगा, पूरी मीडिया उसके पीछे पड़ी है, वो पागल है या नहीं, बस इसी पर चर्चा चल रही है, वो लोग हर एक मूवमेंट को कवर कर रहे हैं, कैसे? उसने अपनी पेल के लिए, मेंटल इल्नेस का रिजन दिया है, तो हम आसानी से उसे आपके पास ला सकते हैं, बोलेंगे निमांस ले जा रहे हैं, आशरम में, समशान काली भूमा का इस्तमाल करूँगा, तुरंट, मैं उसे तुरंट घर से निकालता हूँ, एक्सक्यूज में, मिस्टर गगन, आपको निमांस से शिफ्ट करने के लिए कोड का ओडर आया है, प्लीज कॉपरेट, सर बताईने क्या हो रहा है, सर, सर प्लीज, ये कोई लीगल मैटर नहीं है, उसके शरीर में आत्मा है, आप उसे हॉस्पिटल क्यों ले जा रहे हो, मेरी बात सुनो, उसे निमांस ले जाने का क्या फाइदा, एक आदमी जो खुद को शुरूती का अंकल बता रहा है, बेडिया के सामने बहुत बगवास कर रहा है, मैं उसे भी भेज़ता हूँ, आपको उसकी बहुत का पता हो ना चाहिए, शुरूती, प्लीज मन जाओ, शुरूती, रुखो शुरूती, सर गगन जिस एम्बूलेंस में है, वो निमांस के जगा दूसरी साइट से जा रही है, कुछ तो कड़बड है, मैं मीडिया वहाँ भेजता हूँ, ओके सर, मैं लायर को इन्फार्म करता हूँ, करणा हूँ, जिससे पूस्टा को चाँ सहाँ, प्लीज को बंगे जिसे एम्बूलेंस रारता बंगे। अर्म एक, दो करते हुआ साइटे आपकी एम्बूलेंस में लेपके शूसरा है, कर दो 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 तुम जिस घर में रह रहे हो और जिस अड्रेस को तुम ढून रहे हो वो सहीं है अधर बना वेदा वालों को आने दो करता है अजुम हो आने वालों दो आने लो once ऑालों आने अड्रेस सर इस अब क्या हो रहा है सर आपजी मैंने ये अरेंजमेंट्स करवाए कैसे हैं सर आपको मारकर मैंने बहुत बड़ी कलती की पर मैंने जानबुच कर नहीं किया था सर मैं जानता हूँ जानता हूँ मैं अमारी कोई दुष्मनी नहीं है पर तुमारी लवर शुरुती की आत्मा तुमारे अंदर है उससे मेरी दुष्मनी है इसका मतलब शुत्य ने खुदकुशी नहीं पर अमने किया था क्या हुआ गुस्सा आ रहा है शुरूती तुम्हारी लवर थी गुस्सा आना तो बनता है दुखी हो समझ सकता हूं हमने उसे हमारी लाइफस्टाइल फॉलो करने को कहा लेकिन उसने मना किया और कहा हमारी लाइफस्टाइल गलत है तो हम कैसे जीते इसलिए उसे मारना तुम्हारे अंदर से वह आत्मान निकाल देंगे शुरुती दूसरों को परिशान करने वालों में से नहीं थी लेकिन कोई उसे परिशान करे तो गुरु वह आ गई वह आ गई वह आ गई देखो उसे वह आ गई रुको रुक कर देखते जाओ तरो मत अच्टा वद करो हम देखते जाओ अच्टा वद करो हम देखते जाओ ले गया करें लुड़ने आर से मेंडने आर से जाएंटे ist एकास एकाल में वुड़ने आर मेंडने तेरे आर हैं आर रख़ने आर मेंडने आर रिख एकाल के विए प्रॉश्ट की काल, तूम-टो! अा हुआ! हुआ ह가 पूपते हुआ। गुँ रहांगे लाक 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 लाक? हुँ हुआ और वसकान आई चेसा आई रहा हुट बसुद में चिन हाद अदिदे खिंगार में चमत्छ के लगानोप नगब सौर्ण चुर्ण कमें बाद सнегоुट खोरो रसनी लाद ही उपने लो भाद जै को hall अजत के लोगिवाद आकल बोरोलो खिंग नगार दोल jij रखना को को हुआ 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 है कर दो इसक्तार आट हुआ है प्रच्छ बादे, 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 वो बशानकालिया इंदमाहा वो गिल मैं रखाली थे इंदमाहाउ यह आप बा를 डीजया, जो ऑन देरो आपकालिया और लिजया इंहें दो तकति याट deswegen ही ही जकती ही तर्ड़ा कि रखाले टुमीं वीण फुलीद साहरा की भगलाव वाय चेक जाव भगलाव प्रफजलाव। टुम्हेल हुएँ निकल जाव निकल जाव अमें तुम्हारे अंकल को माल डा लूंगा नहीं शुती प्लीज मताना पास मताना नहीं सुते मैं तुम्हारा अंकल हूँ दूर चली जाओ पास मताना पास आ गई तो इसा मार दूँगा मुझे यकीन नहीं होता कि इनके जैसे पड़े लिखे लोग भूद प्रेत आत्मा में विच्वास रखते हैं वो भी साइन्स और टेक्नोलोजी वाले इस मॉडरन एज में यर अनर इट्स अ सीरियस केस अफ एम्पीटी मल्टिपल परसनालिटी डिसाडर ही नीज़ टीटमेंट बूद प्रेत और आत्मा के लिए किसी भी तरीके का कानून काम नहीं करता है पर आप लोग भगवान की कसम खाकर सब कुछ सच सच कहते हैं और उस आत्मा को मैंने अपनी आखों से देखा है और वो कितनी खुखार है और खतरनाक है ये सब मैं ही जानता हूँ पर ये बातों को कोईट नहीं माने की आपको मानना ही पड़ेगा गगण को उन मौतों के बारे में कुछ नहीं पता है ये सब कुछ उस आत्मा का काम है यही सच है और ये सब आपको मानना ही पड़ेगा मैं सब कुछ सच कहे रहा हूँ और मिस्टर गगन क्या आपको इस पर कुछ कहना है? शुती खुदकुशी करने वालों में इसे बिलकुल नहीं थी आत्मा और भूत प्रेत वाली बातों में कोड़ सबूतों में मानता है इसलिए सौामी जी जो कुछ भी कह रहे हैं वो सारी बाते हम नहीं मान सकते हैं और इसलिए ये बात को नकारते हैं इसलिए IPC सेक्शन 84 के तहट हम गगन को एक कस्टडी में भेशते हैं और उसे अपने दिमाग का इलाज करवा कर आने की इजासत देते हैं और यही है कोड़ का फैसला पास मता ना मता ना पास मार दूँगा मुझे बाफ करको और ना? डिंते सुजए बाफ कुछा बिंते सुझए बाफ कुछा नEric लग डिंते फास रिया जो अम्त्रियम्भकम्याजा में सुकंदित पुष्टी बरतना सब्सक्राइब लुए! उटो! आदे दिदू जाए! आण भगवान इस अत्मे को निकालो इसे मुट्षिस है! कौन सा भगवान कौन सी शुती कौन सी आत्मा बताना मुझे ये सब मेरे बनाए हुए किरदार थे और तुम मेरे ड्रामे का आखरी किरदार हो इसका मतलब तुमारे उपर आत्मा का साया नहीं है मुझे शुती की मौत का बदला लेना था इसलिए मैंने ये सब कुछ किया कोई आत्मा नहीं है इन कमीनों की हाथों मैंने शृती को मरते हुए देखा था अपनी इन आखों से घर पहुँच गई तुम्हारे बिना ये घर बहुत खाली लग रहा है शृती Missing you ये देखो, वो मेरी अंकल है एक मेटा हाई अंकल, शृती तुम आ गई आपको स्पेशल बना रहे है तुम्हारी फेवरेट डिश सूप बब ये लो, खाओ थैंक यू शृती, मैं एक लेटर दूद लेके आता हूँ मैं जल्दी आता हूँ, दर्वाजा बन करके जा रहा हूँ तुमको न, मेरे अंकल के हाथ का खाना खाना चाहिए शादी के बाद तुम्हारे अंकल को हमारा कुक रख लेंगे क्या कहा, कम अगेन हे, मसा कर रहा था यार मैं मुझे कोई अच्छी सी न्यूस सुना दो, प्लीज वो क्या यह, एरपोर्ट पर एक लव स्थोरी थी वही, उसके बारे में सुना दो कोई आया है नो प्रोब्लम सुन शुर्ती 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 तुमने अमारी बात नहीं मानी हाँ शुर्ती तुमारे अंकल कहा है शुर्ती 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 अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा हमें जेल भेजना चाहती हो हाँ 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 हेई हेई तुमने जो डॉकिमेंट्स कलेट किये थे कहा है वो हमें देदव देदव बताव हुआ शुर्ती शुर्ती तुमारे अंकल कहा है शुर्ती प्रभू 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 अगर इसे मार दिया तो सबूत कौन देगा ए नए छोड़ तो उसे ए शुर्ती ए छोड़ उसे ये तुम क्या कर रहे हो तुम इंसान हो शेतानों जैसा भरताओ कर रहे हो मैंने पहले ही उसके खाने में जहर मिला दिया था नहीं ये क्या बोल रहे हैं ये जरूरी था क्या माफ करना शुर्ती मुझे अर्जंट पैसे चाहिए थे क्यों आंकर मैंने ऐसा किया क्योंकि दूसरा कोई रास्ता नहीं था माफ करना मैं सौरी भोल तो रहा हूँ ना अंकर अंकर अकाउंट में पैसे आ गए है थेंक यू जो करना है करो ने एक था सेंट्रल मिनिस्टर और दूसरा लॉयर मैं जानता था मुझे इंसाफ नहीं मिलेका क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा पावर है इसलिए मैंने ये सारा नाटक रचा जानबूच कर जिरे भगवान पे भरोसा है वो इसे आत्मा का चक्कर कहेंगे और साइन्स वाले इसे इस्प्लिट परसनालिटी की बिमारी लोगों को जो सोचना है सोचे कानून के हिसाब से मैं इनोसेंट हूँ मुझे मैंटल मैंटल इनलेस है अकॉर्डिंग टू आई पेसी सेक्शन 84 मैंटल इनलेस के चलते किसी को गुना की सजा नहीं मिल सकती दुनिया को ये लगेगा कि मुझ पर आत्मा का साया है और अगर तुम जैसा कोई कहेगा तो लोग यकीन कर लेंगे मैं पागल हूँ ये आत्मा के वश में हूँ किसी को भी इस वक्त पर पता नहीं चलेगा और ना इसका जवाब मिलेगा उठो प्रेस वाले आ चुके हैं वैसे मेरे को कहना क्या है उठो और अपने मंत्र पढ़ो जल्दी करो और क्या कहो और मैंने कहा कि हल्दी फेको और मंत्र पढ़ो जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो जैमाकाली जैमाकाली सुवेशाय नमहा सूर्यावन्शम नमहा नमहा ओ शम्षान काली नमहा शम्षान तमारी आखरी जगाए जाओ